एक साधू देश प्रमन के लिए पैदल निकला हुआ था एक बार रात हो जाने पर वा किसी गाउं में आनन नाम के व्यक्ति के दर्वाजे पर रुखा आनन ने साधू की खूब सिवा की दूसरे दिन आनन ने बहुत सारे उपहार देकर साधू को विदा किया साधू ने आनन के लिए प्राथना की भगवान करे तू दिनों दिन बढ़ता ही रहे साधू की बार सुनकर आनन हस पड़ा और बुला अरे महत्मा जी जो है ये भी नहीं रहने वाला साधू आनन के और देखता रह गया और वहां से चला गया दो वर्ष बाद साधू फिर आन किया जोपड़ी में फटी चटाई पर बिठाया खाने के लिए सूखी रोटी दी दूसरे दिन जाते समय साधू की आँखों में आसू थे साधू कहने लगा हे भगवान ये तुने क्या किया आनन पुन हस पड़ा और बला महाराज आप क्यों दुखी हो रहे महापुरूश ने कहा है कि भगवान इंसान को जिस हाल में रखे इंसान को उसका धन्यबाद करके खुश रहना चाहिए समय सदा बदलता रहता है और सुनो ये भी नहीं रहने वाला साधू मन ही मन सोचने लगा मैं तो केवल भेश से साधू हूँ सच्चा साधू तो तू ही है आनन कुछ संतान वहिन था मरते समय वह अपनी सारी जाइदाद आनन को दे गया साधू ने आनन से कहा अच्छा हुआ वो जमाना गुजर गया भगवान करे अब तू ऐसा ही बना रहे ये सुनकर आनन फिर हस पड़ा और कहने लगा महराज अभी भी आपकी नादानी बने हुई है साध अगर शास्वत कुछ है तो वह है परमात्मा और उस परमात्मा की अंच आत्मा आनन की बात को साधू ने गौर से सुना और चला गया साधू कई साल बाद फिर लोटता है तो देखता है कि आनन का महल तो है किन्तु कबुतर उसमें गुटर्गु कर रहे है और आनन का दिहा लेगरने वाला नहीं है दुक्क्या सुक्ष कुछ भी सदा नहीं रहता तुसोचता है प्रडोसी मुसीबत में है और मैं मौज में हूँ लेकिन सुन न मौज लाज रहेगी और नहीं मुसीबत। सच्चे इनसान वे हैं जो हर हाल में खुश रहते हैं। मिल गया माल तो उस माल में 1947 हें और हो गये बेहाल तो उस हाल में HP s juvenile बहाद दान्य है sharing और धन्य है सत्फोरू, मैं तो जूठा सादू है। असली फकिरी तो तेरी जिंदगी है, अब मैं तेरी तस्वीर देखना चाहता हूँ, कुछ फोल चड़ा कर दुबा तो मांग लूँ, साधू दूसरे कमरे में जाता है, तो देखता है कि आनन्द ने अपनी तस्वीर पर लिखवा रखा है, आखिर में ये भी नहीं रहेगा, खुबी और खामी दोनों ही होती है हर इंसान में, जो तराश्ता है उसे खुबी नजर आती है, और जो तलाश्ता है उसे खामी नजर आती है, दोस्तों इस वीडियो को लेकर आपकी क्या राई है, निचे कमेंट करके जरू बताएगा, और अगर आपको वीडियो अच्छे